हरे कृष्णा। तो प्रश्न ऐसे है कि कृष्ण का समय पे कि, कि बाकी लोग को जानते हैं कि, कि कृष्णा जो है परम पुरुष भगवान। तो हम कुछ उदाहरण देखेंगे कि कृष्ण का समय पे जो द्वापर युग में तो भले भगवान से कृष्णा भगवत गीता को बताया जिसमें भगवान अपने दिव्यता के बारे में विस्तृत रूप से बताया, फिर भी काफ़ी लोग जो है कृष्ण के काल पे, कृष्ण के समय पे भी भगवान को समझ नहीं पाया। एक उदाहरण हम देखेंगे कि श्रीमद् भागवतम का दसवां स्कंद 66 चैप्टर में कि एक पौंड्रक वासुदेव का एक व्यक्ति है, एक राजा होते, जिसमें उन्होंने डिक्लेयर किया, उन्होंने सबको प्रस्तुत किया, बता दिया कि देखो मैं जो है भगवान है। तो ये पौंड्रक राजा जो है उन्होंने खुद दो नकली हाथ को लगाया है, है ना, और नकली सुदर्शन, नकली शंख, नकली गदा, नकली पद्मा को धारण किया। उन्होंने एक लेटर को भेजा था कृष्णा को द्वारका में कि कृष्णा आप जो है फेक है, आप जो है इम्पोस्टर हैं, आप जो है नकली हैं, और मैं जो है असल वासुदेव है, ये मैं जो है असल भगवान है। हाँ, आपका द्वारका का राज्य जो है त्याग कीजिए और मेरा शरण ले लीजिए। तो जब ये पात्र जो है ये अपना पत्रिका जो है आया भगवान श्री कृष्ण के पास, उन्हें हंसने लगे कि कैसे व्यक्ति हैं ये। वो बाद में चरित स्टोरी ऐसा जाते कि भगवान उसको वध करते हैं। तो इसमें हम देख सकते हैं कि कृष्ण का समय पे भी ऐसे नास्तिक लोग हैं, ऐसे मूर्ख लोग भी रहते हैं। दूसरा उदाहरण हम देख सकते हैं दुर्योधन। भगवान श्री कृष्ण एक शांति दूत के रूप में आए थे दुर्योधन के पास और उन्होंने कहने लगे कि ये महाभारत युद्ध मत कीजिए, है ना, हम आप कौरव और पांडव अच्छे से रह सकते हैं। फिर भी दुर्योधन सुनेगा नहीं। तो भगवान श्री कृष्ण ने क्या बताया कि उन्होंने अपने दिव्यता को रिवील किया, उन्होंने विश्व रूप दर्शन भी को दिखाया, फिर भी सारे चीज़ जाने के बाद, सारी चीज़ देखने के बाद, सारी चीज़ पता होने के बावजूद भी, भी दुर्योधन उसको सरेंडर नहीं करना भगवान को, वो स्वीकार नहीं करते कृष्ण को। अब देख, तो ऐसे क्यों होते हैं कि कृष्ण का काल, कृष्ण का समय पे भी लोग समझ नहीं पाया या समझना नहीं चाहते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण सातवां अध्याय भगवत गीता में ट्वेंटी पच्चीसवां श्लोक में सेवन पॉइंट ट्वेंटी फाइव बताया, नाहं प्रकाश सर्वस्य योगो माया समावृता मूढोऽयं न विजानाति लोको माम अजम अव्ययम। कि भगवान बता रहे कि नाहम प्रकाश सर्वस्य, मैं सबके सामने प्रकट नहीं होते, प्रकाश नहीं होते, रिवील नहीं हो पाए। क्यों? योगो माया समन्वृता, उसका एक आवरण आ जाता है, एक कवरिंग आ जाता है कि भगवान का योग माया शक्ति के द्वारे लोक का दृष्टि या लोक का समझना शक्ति जो है वो आवरण किया है। मूढ़ो यम ना भी जानाति, ऐसे मूढ़ मूर्ख लोग जो है मुझे समझ नहीं पाया। लोको माम अजम अव्ययम, ये जो अज है जो कभी अम, जन्म नहीं लेते हैं। और एक और श्लोक आता है कि नौवा अध्याय ग्यारहवा श्लोक है भगवत गीता में ही, कि भगवान बता रहे अवाजनाति मां मूढ़ मानुषीं तनुम आश्रितम परम भावम अजानंतो मम भूत महेश्वरम। इसमें भगवान बता रहे कि मूर्ख लोग जो है जब भी मेरे को देखे और क्या सोच रहे कि कृष्णा आप ही साधारण है, आपके पास भी दो हाथ दो पैर एक सर, तो आप तो हमारा जैसे हैं। भगवान बोलते नहीं, आवाज नानती माँ मूढ़, ऐसा मूढ़ लोग जो है मुझे नहीं जानते हैं कि मेरा क्या है, मानुषिम तनुम आश्रित, कि केवल मैं एक मानव का शरीर धारण करने से ही मैं आपके जैसे नहीं हूँ। परम भावम अजानंतो, मेरा परम भाव क्या है वो जानते नहीं है। मम भूत महेश्वरम, मैं सारे चीज का महा ईश्वर हूँ। सो इस प्रकार से हम ये दो श्लोक के द्वारा देख सकते कि भले भगवान श्री कृष्ण हमारे सामने प्रकट हो जाते भी, फिर भी जब तक हृदय में भक्ति भावना में नहीं निर्माण होते, जब तक हृदय में भक्त के भावना में निर्माण नहीं होते, तब हम भगवान को भी स्वीकार नहीं करेंगे, हम भगवान को भी रिजेक्ट करेंगे, क्योंकि हम भगवान को समझ नहीं पाया। इसलिए भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहते कि आप भगवद गीता समझ पाए, क्यों? आप मेरा सखा है और साथ ही साथ आप मेरा भक्त हैं। ये भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण बताया है। हरे कृष्ण।